आप सभी को जय यीशु की peters.com 24 channel में आपका स्वागत है। अगर आप भी यीशु मसीह की कहानी सुनना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आज के इस वीडियो में हम रूत और नाओमी की प्रेरणादायक कहानी के बारे में विस्तृत जानकारी देने वाले हैं।
रूत की किताब पर एक नज़र। माना जाता है कि रूत नाम की किताब भविष्यवक्ता शमूएल ने लिखी थी। इस किताब का लिखना करीब ईसा पूर्व 1090 में पूरा हुआ था। इस किताब में लिखी गई घटनाएँ तब हुई थीं जब न्यायियों का जमाना शुरू ही हुआ था। इस किताब का नाम रूत नाम की एक मुआबी औरत के नाम पर पड़ा। इस किताब में रूत, नाओमी और बोअज की कहानी दी गई है। पहले अध्याय में लिखा है कि बेतलेहम में एक अकाल पड़ता है, जिस वजह से एलिमेलेक नाम का एक आदमी अपने परिवार को लेकर वहां से मोआब देश में जाकर बस जाता है। वहां एलिमेलेक की मौत हो जाती है। फिर उसके बेटे महलोन और किलियोन मोआबी औरतों से शादी करते हैं, जिनके नाम है रूत और ओरपा। दस साल बाद नाओमी के दोनों बेटों की भी मौत हो जाती है। नाओमी का दुख बर्दाश्त से बाहर हो जाता है और वो बेतलेहम लौटने की सोचती है। वो अपनी बहुओं से अपने मायके लौट जाने के लिए कहती है। ओरपा अपने लोगों के पास लौट जाती है, लेकिन रूत नाओमी का साथ नहीं छोड़ती। दोनों विधवाएं बेतलेहम लौट जाती हैं। वहां जौ की कटाई चल रही होती है। अध्याय दो में लिखा है कि रूत एक खेत में बालें बीनती है। उसे नहीं मालूम कि ये खेत बोआज नाम के एक आदमी का है, जो नाओमी के पति का रिश्तेदार है। बोआज देखता है कि रूत में कितने अच्छे गुण हैं, इसलिए वो उससे कहता है कि वो आगे भी उसी के खेत से बीन सकती है। बाद में रूत नाओमी को बताती है कि उसने जिस आदमी के खेत में बालें बीनी, उसका नाम बोअज है। तब नाओमी उसे बताती है, वो आदमी हमारा रिश्तेदार है, हमारे छुड़ाने वालों में से एक है। और जैसे अध्याय तीन में लिखा है, नाओमी रूत से कहती है कि वो जाकर बोअज से कहे कि वो उनका छुड़ाने वाला बने। फिर बोअज और रूत से जो औलाद पैदा होगी, उससे एलीमेलेक का खानदान बना रहेगा। बोअज उनकी मदद करने के लिए तैयार है, मगर फिर वो कहता है कि उनका बोअज से भी करीबी एक रिश्तेदार है जो उन्हें छुड़ाने का पहला हक रखता है। अध्याय चार में लिखा है कि बोअज बेतलेहम शहर के फाटक पर जाता है। वहां वो नाओमी के उस करीबी रिश्तेदार से मिलता है जिसका बाइबल में नाम नहीं लिखा है। जब उस रिश्तेदार को पता चलता है कि उसे नाओमी और रूत को छुड़ाना है, तो वो शहर के मुखियाओं के सामने अपना फर्ज निभाने से मना कर देता है। तब बोअज सब लोगों के सामने कहता है कि वो छुड़ाने वाले की जिम्मेदारी निभाएगा। फिर बोअज रूत से शादी करता है और उसका एक बेटा होता है। आस पड़ोस की औरतें उसका नाम ओबेद रखती हैं।
क्या आप जानते हैं, बोअज ने यहोवा की आज्ञा मानने में बहुत बढ़िया मिसाल रखी। उसने छुड़ाने वाले के बारे में परमेश्वर के कानून की एक एक बात मानी और नाओमी और रूत के लिए वो जो कुछ कर सकता था वो सब उसने किया। रूत नाम की किताब के आखिर में लिखा है, ओबेद से यीशै और यीशै से दाविद पैदा हुआ। दाविद इसराइल का राजा और मसीह का एक पुरखा बना। रूत की किताब पढ़ते वक्त ध्यान दीजिए कि यहोवा कैसे एक इंसान की बदहाली को खुशहाली में बदल सकता है। जो उससे प्यार करते हैं और उसकी आज्ञा मानते हैं, उन्हें वो कैसे आशीषें देता है और कैसे इस किताब से दाविद के राजवंश का पता चलता है जिससे परमेश्वर के राज का राजा पैदा हुआ था।
तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल में नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें।